हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है Skilled Hindustan में और मैं PardeepBamel आज आपको Busbar के बारे में बताऊंगा। अभी तक नहीं जानते हैं तो अब आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता लग गया। क्या-क्या सीखने वाले हैं, Busbar क्या होती है, Busbar कितनी तरह की होती है, Busbar का उपयोग कहाँ पर करते हैं, Busbar की जगह केबल का उपयोग कर सकते हैं या Busbar ही परफेक्ट है, कितने एमएम, कितने स्क्वायर एमएम की जो Busbar होती है कितना लोड लेगी, Busbar के क्या-क्या फ़ायदे हैं, पैनल के अंदर Busbar ही क्यों यूज की जाती है। तो बहुत सारे क्वेश्चन हैं, उनके सब के आंसर आज हम देने वाले हैं। और एक, एक मैं एक इन्फॉर्मेशन और आपको देना चाहूँगा कि हमारा एक और यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है Skilled Hindustan एक्सपेरिमेंट। तो आप कुछ एक्सपेरिमेंटल चीज़ें देखने चाहते हैं तो आप उस पर देख सकते हैं। आप Skilled Hindustan स्टोरीज है, हमारा एक यूट्यूब चैनल है Skilled Hindustan स्टोरी, जो हमारे स्टूडेंट होते हैं उनकी रियल की लाइफ की क्या स्टोरी होती है, कैसे उसने जीरो से एक जॉब तक पहुंचा, कैसे कैसे उसने सीखा, क्या क्या चीज़ें हैं, बहुत कुछ होगा वहाँ पर भी, तो वो भी आप विजिट कर सकते हैं। और अब थोड़ा सा चलते हैं अपने पैनल के ऊपर, Busbar के ऊपर, कि भाई Busbar होती क्या है, इसका उपयोग क्यों करते हैं, कैसे क्या है। उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको एक कुछ चीज़ों के फ्लैशबैक में ले जाना चाहूँगा। जो हमारी इलेक्ट्रिकल सिस्टम होता है ना, इसके अंदर बहुत बार बहुत बार आपने न्यूज़ में भी सुना होगा कि इलेक्ट्रिसिटी की वजह से आग लग गई, इलेक्ट्रिसिटी की वजह से आग लग गई, तो इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किट हो गया। तो अगर हम Busbar का यूज़ करते हैं ना, तो जो इलेक्ट्रिकल शॉक और इलेक्ट्रिकल से जो फायर होती है ना, उसको हम बहुत हद तक कम कर देते हैं, बहुत हद तक कम कर देते हैं। इसके अंदर शॉर्ट सर्किट जब भी होता है, जब जो दो सप्लाई आपस में भिड़ जाती है ना, जब भी कहीं पर आ, कुछ प्रॉब्लम आती है, अदरवाइज Busbar में ऐसा कुछ होता नहीं है। इसमें कुछ ऐसा नहीं कि जिस फायर लगेगी, फायर लगेगी तो केबल हीट हो जाती है, उसके ऊपर इंसुलेशन चढ़ा रहता है, वो हीट हो जाता है, उसमें फायर लग जाती है। यहाँ पर ऐसा कुछ होता नहीं है, यहाँ पर ऐसा कुछ होता नहीं है। एक इंसुलेशन के नाम पर देखा जाए तो एक उसके ऊपर कलर कोड का चढ़ाया जाता है, आप देखते हैं कि किसी पर रेड चढ़ा हुआ है, किसी पर येलो चढ़ा हुआ है, किसी पर ब्लू है, और कुछ Busbar पर, पर ब्लैक कवर चढ़ा रहता है। तो वो इसलिए चढ़ा जाता है कि हम ये देख सकें, ये जान सकें कि कौन सा फेस है, कैसे है। तो Busbar है, Busbar हमारी आ, क्या क्या होती हैं, कैसे कैसे होती हैं, थोड़ा सा उसके बारे में जान लेते हैं कि Busbar हमारी क्या होती है, Busbar का उपयोग कहाँ पर करते हैं, हैं Busbar कितनी तरह की होती हैं, हैं किस किस साइज में अवेलेबल है, कि भाई कितनी मोटाई चौड़ाई किस किस साइज में अवेलेबल होती है। इस तरह के क्वेश्चन हम interview में अक्सर पूछे जाते हैं, और जब पूछे जाते हैं तो हम सामने वाले का फेस देखते रह जाते हैं क्योंकि हमें उतना अच्छी तरह से पता नहीं होता। बट इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद वो चीज़ें नहीं आएंगी। करंट कैरिंग कैपेसिटी कितनी होती है भाई, एक स्क्वायर एम एम है वो कितना हमारा करंट लेगी, कितना लोड इसके ऊपर डाल सकते हैं, वो भी सेम चीज़ है, कितना लोड डाल सकते हैं, करंट कैरिंग कैपेसिटी कितनी होगी। बस बार लगाने के फ़ायदे, बस बार लगाने के क्या फ़ायदे, तो ये सारी चीज़ें हैं जो आज हम कवर करने की कोशिश करेंगे। तो ये जो आप देख रहे हैं पूरी हमारी बस बार है। बस बार का उपयोग ज़्यादातर पैनल्स में किया जाता है। बस बार का उपयोग एक जगह से दूसरी जगह सप्लाई ले जाने के लिए भी किया जाता है। हम बस बार जैसे पूरी बिल्डिंग के अंदर होता है, पहले केबल्स यूज करते थे, अब बस बार राइजर्स वगैरह यूज करते हैं। तो एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए भी बस बार का यूज करते हैं और पैनल के अंदर तो इसका उपयोग किया ही किया जाता है। इससे क्या फ़ायदे होते हैं? इससे ये होता है कि जो हमारा इक्विपमेंट है उसके अंदर फायर के चांसेस कम हो जाते हैं, उसका जो लाइफ है थोड़ी सी बढ़ जाती है, इंसिडेंट कम हो जाते हैं। तो इस तरह के फ़ायदे होते हैं हमारे यहाँ बस बार यूज करने के। ये देखिए पूरा पैनल है, कितना लंबा चौड़ा पैनल आप यहाँ देख रहे हैं। अगर इसमें हम इसकी जगह केबल्स डाल देंगे तो एक तो स्पेस जो बस बार होती है ना उसका स्पेस कम स्पेस में ज़्यादा आउटपुट हम डाल सकते हैं, कम स्पेस में ज़्यादा आउटपुट डाल सकते हैं। तो जो ये पैनल देख रहे हैं इसके अंदर बस बार, तो बस बार सेक्शन कहाँ रहता है, कौन सा वाला होता है bus bar section? Bus bar section हमारा जो जो टॉप वाला सेक्शन रहता है, बिल्कुल टॉप में देखो ये जो एरिया होता है ना, ये हमारा बस बार सेक्शन होता है। इसमें हमारी फोर कोर की बस बार चलती है। फोर कोर से क्या मतलब हो गया कि इसमें चार बस बार चलती हैं डिफरेंट डिफरेंट, जैसे आर वाई बी और ब्लैक, तो सारी बस बार इसमें चलती हैं। और इसी में से फिर हमारी जो नीचे सप्लाई बस बार आती हैं, वो नीचे बस बार हमारे जो ब्रेकर्स हैं उसके अंदर बस बार ही आती हैं। ठीक है, आउटगोइंग हो सकता है कि केबल के थ्रू जाए या बस बार के थ्रू भी आ, कोई कई जगह ले जा सकते हैं कि, कि मुझे किसी लंबे सिस्टम पर लेके जानी है तो बस बार के थ्रू लेके जाते हैं, बस डक्ट के थ्रू इसको बोलते हैं, लेके जाते हैं। तो इस तरह करके ये पूरी बस बार होती है, ये पूरे कनेक्शन इसके अंदर आते हैं। तो <coughs> सॉरी, ये देखिए पूरा मैंने बता बताया ना कि पैनल, पूरे पैनल के अंदर जो ऊपर वाला सेक्शन है वो पूरा हमारा बस बार का सेक्शन होता है। तो पैनल के अंदर इसकी जगह केबल डाल देंगे तो भाई कंजस्टेड हो जाएगा, केबल ही केबल रहेंगे, कहीं फॉल्ट हो गया वो देख नहीं पाएंगे। इसमें विजिबिलिटी अच्छी होती है। हम टाइम टाइम पर भाई ठीक है, हम मेंटेनेंस भी करते हैं बस बार का, टाइम टाइम पे हमें मेंटेनेंस भी करना जरूरी। मेंटेनेंस में क्या करते हैं जी, मेंटेनेंस में क्या करते हैं कि हम उसको विजुअली इंस्पेक्ट करते हैं, भाई कहीं से आ, कुछ जैसे उसके ऊपर जो इंसुलेशन चढ़ा रहता है वो कहीं से हीट तो नहीं हो रखा है, कहीं से कोई जो जो कनेक्टेड होती हैं स्क्रू बोल्ट के थ्रू जो कनेक्टेड होती हैं उन सबको पूरा प्रॉपर शट डाउन लेके लोटो घिट पीपी यूज़ करके जब प्रॉपर उसको टाइट किया जाता है। तो ये वाली एक्टिविटी साल में कम से कम एक बार की जाती है। तो ये पूरा हम जो जो बात कर रहे हैं पैनल पैनल के अंदर ये सारी चीज़ें हैं और ये सारी चीज़ें हम यूज करते हैं। अभी बस बार किस किस साइज में आती हैं? बस बार हमारी आती है स्क्वायर एम एम में आती है। बस बार हमारी स्क्वायर एम एम में आती है। स्क्वायर एम एम में कैसे, जैसे भी यहाँ देख रहे हैं, हैं कि हमारा बीस बटे बीस बटे पाँच है, है ये कितना हो गया स्क्वायर, टोटल स्क्वायर एम एम कितना हो गया इसका, हंड्रेड स्क्वायर एम एम हो गया। पच्चीस बटे पाँच है, एक सौ पच्चीस स्क्वायर एम एम हो गया। तीस बटे दस है, है तो ये तीन सौ स्क्वायर एम एम हो जाएगा। चार चौक सोलह, एक सौ साठ स्क्वायर एम एम यहाँ पर हो जाएगा। तो इस तरह करके ये ये पूरा जो हमारी बस बार हैं, डिफरेंट डिफरेंट साइज, हम इसको अपने लोड के हिसाब से, जैसे मोटा पैनल है, बड़ा पैनल है भाई, ढाई सौ एम्पियर लोड है, तो हम कई बस बार को कई बस बार को एक साथ में जोड़ के भी यूज़ करते हैं, जैसा कि पीछे आपने वीडियो में भी देखा था। तो इस तरह करके ये हमारी पूरी जो बस बार होती हैं उनके साइजेज होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट साइज होते हैं, और इसके बारे में हमें थोड़ा सा पता होना चाहिए भी क्या होता है, किस तरह होती हैं। तो एम एम मैं थोड़ा सा आप लोगों को समझाता हूँ आगे, जहाँ बस बार आएगी तो वहाँ मैं आपको थोड़ा सा समझाऊंगा कि आ, हम किस तरह। ये देखो, मैं आपको बात कर रहा था कि जो हमारी बस बार होती हैं वो प्रॉपर इंसुलेटेड होती हैं। बस बार हमारी प्रॉपर इंसुलेटेड होती हैं। ये देखो, इसको एक ये ऊपर कवर होता है, ये भी आर है, ये वाई है, ये बी है। ये देखो, इस मेन बस बार को नहीं किया है, बट जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसको किया है। कई जगह मेन को भी हम कर देते हैं। इससे देखिए, अभी अगर इसकी अगर केबल होती तो कितना कंजेस्टेड होता। ये बहुत बढ़िया तरीके से इस इसको किया गया है। जैसे इधर वाले पैनल में देखेंगे कि देखो पूरी बस बार आ गई है, इसमें से आउटगोइंग सप्लाई कैसे ली गई है, मतलब आ, एक सिस्टमेटिक ढंग से है सब कुछ। तो बस बार क्या करती है कि आ, जो सिस्टम को थोड़ा सा बढ़िया तरीके से आउटपुट देती है। इसके नीचे भाई जैसे ये बॉडी के साथ लगे रहते हैं, इंसुलेटर लगे रहते हैं वहाँ पर। इंसुलेटर क्या करते हैं भाई, उनके बीच में भाई पैनल के ऊपर टाइट होंगे, टाइट तो करना पड़ेगा, तो इंसुलेटर ये लगाए जाते हैं। इसके ठंडक के लिए भाई ये वाली बस बार को ठंडा करने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि भाई गर्मियों में हीट होती है, तो फ़ैन वगैरह लगा दिए जाते हैं इसके अंदर। बस बार के ऊपर आपने देखा होगा फ़ैन वगैरह भी लगाए जाते हैं। तो ये हमारा बस बार है। बस बार में कैसे कैसे रहेगा, अभी आप लोगों का एक मेन चीज़ था भाई, ये कितनी तरह की, हमारी दो तरह की आती है बस बार। हमारी एक एल्युमिनियम की आती है, एक कॉपर की आती है। बस बार हमारी दो तरह की आती हैं। एक हमारी एल्युमिनियम की बस बार है और दूसरी हमारी कॉपर की Bus Bar है। तो ये सिंपल सा है, देखो भाई ऐसा नहीं है कि सर आपने ये बताया था इसी के हिसाब से, एक basic thumb rule, basic idea लगाना है। अगर हम एल्युमिनियम की Bus Bar की बात करें तो यहाँ देखेंगे one square M M, one square M M aluminium की Bus Bar है वो पॉइंट सेवन एम एम्पियर। जैसे हमने पीछे देखा था भाई पच्चीस बाई पाँच की है, पच्चीस, एक सौ पच्चीस, तो कितना एम्पियर करंट ले लेगी, कितना एम्पियर करंट ले लेगी, तो हम इसको इससे गुणा कर देंगे और हमारा जो रिजल्ट है वो आ जाएगा पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच पाँच दूनी दस, ग्यारह बारह तेरह, सॉरी थोड़ा सा कुछ गड़बड़ हो रहा है, तो पाँच सत्ते पैंतीस, सात दूनी चौदह, पंद्रह सोलह सत्रह, सात एकम सात और एक आठ, ठीक है, तो करीब 87 एम्पियर के करीब ये हमारा ले लेगी। तो इसको हमने इस तरह गुणा करके भाई अभी एल्युमिनियम, ये तो हमारी कौन सी थी, एल्युमिनियम की, एल्युमिनियम को कॉपर की क्या होगी, कॉपर के लिए क्या करेंगे, 125 को हम गुणा कर देंगे 1.2 से, तो उसी के हिसाब से हमारा आंसर आ जाएगा। तो इस तरह हम, क्योंकि ये यार ऐसा नहीं, मैंने बताया ना कि भाई कहीं किसी से फाइट मत कर लेना, बट फाइट कर भी सकते हो। ये एक थंब रूल है, एग्जैक्ट नहीं है बिल्कुल भी, अरे सर यही तो है, आपने यही बताया था। हाँ, जब लोड बहुत ज़्यादा होता है या लोड बहुत कम होता है, जैसे भाई हम कहते हैं एक स्क्वायर की एम एम, एम एम है, एक स्क्वायर एम एम की केबल होती है, वो हमारा करीब छः एम्पेयर के करीब हमारा लेती है। तो सर तो उसके हिसाब से तो जो मोटी केबल है, अगर हम हम कहें कि सौ स्क्वायर एम एम की है तो वो उसी हिसाब से नहीं, वो कम लोड हो जाता है, तो वेरी होता है थोड़ा बहुत, बट ये बेसिक एक थंब रूल है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो आज इसमें क्या क्या समझ में आया कि Bus Bar का उपयोग हम एक करते हैं, एक सिस्टमेटिक ढंग से चीज़ें हो जाती हैं सारी, पैनल के अंदर कुछ खिचड़ी नहीं पकती है, मतलब एक सिस्टमेटिक ढंग से सारी Bus Bar हैं, एक कम स्पेस में ज़्यादा आउटपुट हम ले सकते हैं, फायर के चांसेस कम होते हैं, मेंटेनेंस इजी होता है, तो ये सारी चीज़ें हैं। और जो करंट कैरिंग कैपेसिटी होती है वो भी थोड़ी बेटर होती है, करंट कैरिंग कैपेसिटी भी बेटर होती है। अगर आप इसी तरह की वीडियो और देखना चाहते हैं और थोड़ा सा कुछ लर्न करना चाहते हैं और थोड़ा सा बेटर कुछ करना चाहते हैं तो आप हमारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे पास इलेक्ट्रिकल एडवांस कोर्स है, एच वी एस सी कोर्स है, सुपरवाइजर कोर्स है, कई कोर्सेज हमारे आने वाले हैं, फायर का कोर्स है, बी एम एस का कोर्स है जो हमारे बहुत जल्दी आने वाले हैं। और किसी को मैनेजर बनना है उसके लिए भी है, सुपरवाइजर बनना है, एग्जीक्यूटिव टेक्नीशियन से लेकर मैनेजर तक के सारे तरह के कोर्स हमारे पास अवेलेबल होंगे। अभी नहीं है तो हो सकता है कि चार दिन के बाद हों, we are working on that.
तो आप हमसे बात कर सकते हैं, हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। कैसे कांटेक्ट करेंगे? आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं हमें इस नंबर पर, कि कॉल कर सकते हैं आप हमें इस नंबर पर जो मैं आपको अभी यहाँ पर आ, बताने वाला हूँ। आप हमें 8368637335 इस पे आप मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। और जो भी है आप अपनी लाइफ में जहाँ स्टक हो रहे हैं, जहाँ दिक्कत हो रही है, we have lot of experts जो आपकी हेल्प करेंगे, आपको आपकी लाइफ में जो हर्डल आ रखे हैं, जो रुकावटें आ रखी हैं, उनको दूर करने में। तो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए हमारे साथ हमारी अगली वीडियो में भी। अगली वीडियो में हम केबल के बारे में सीखेंगे, केबल के बारे में जानेंगे, किस तरह की केबल होती है, कैसे लोड होता है और क्या कुछ होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अलविदा लेता हूँ। जय हिंद, जय हिंदुस्तान।